Preview, preview.
Jharkhand Dhanbad से बड़ी अपडेट, जमाकर्ताओं ने sahara India के मालिक सुब्रत राय का पुतला फूका। कंपनी नहीं लौटा रही है जमा पैसा, सरकार भी नहीं कर रही है कोई कार्रवाई। दोस्तों, sahara India की लगातार अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे इस चैनल को और साथ के साथ हमारी बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि हमारे द्वारा बनाई गई sahara India से जुड़ी हर एक ताज़ा अपडेट मिले सबसे पहले आपके पास। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं धनबाद की आज की ताज़ा खबर। जमाकर्ताओं ने sahara India के मालिक सुब्रत राय का पुतला फूका, कंपनी नहीं लौटा रही है पैसे, सरकार भी नहीं कर रही है मदद। sahara India के 10 लाख उपभोक्ताओं से जमा पैसे की मांग को लेकर संयुक्त ऑल इंडिया जन आंदोलन संघर्ष न्याय मोर्चा के रणधीर शर्मा वर्मा चौक पर प्रदर्शन किया और प्रदर्शन में भारी संख्या में उपभोक्ताओं ने हिस्सा लिया। सभी ने sahara India के मालिक सुब्रत राय के खिलाफ नारे लगाए और पुतला दहन किया। आंदोलन में शामिल नागेंद्र कुमार कुशवाहा ने बताया कि धनबाद में करीब 10 लाख निवेशकों का पैसा बकाया है। sahara India न तो पैसे लौटा रही है और न ही सरकार की ओर से कोई कड़े आदेश दिए जा रहे हैं। जमाकर्ताओं को काफ़ी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। लड़कियों की शादी, पढ़ाई आदि बाधित हो रही है। सरकार को जल्द उन पर कार्रवाई करे और बाकायदा बाकायदादारों का भुगतान कराया जाए। कार्यकर्ता भारी संख्या में आंदोलन में शामिल हुए। यहाँ दोस्तों, ये धनबाद में एक बहुत बड़ा आंदोलन किया गया और जैसे कि आप जानते हैं कि ऑल इंडिया जन आंदोलन संघर्ष न्याय मोर्चा के बैनर तले देश के कोने-कोने पर इस वक्त धरने प्रदर्शन किए जा रहे हैं। sahara India के जो तेरह करोड़ निवेशक हैं, उनका हक और उनका पैसा दिलाने के लिए बराबर कंपनी और सरकार से लड़ाई लड़ रहे हैं, लेकिन अभी तक सरकार ने धरातल पर कोई भी इन पीड़ित निवेशकों के लिए एक्शन नहीं लिया, ना ही सरकार ने और ना sebi ने। तो इस वक्त निवेशकों के हालत बहुत दयनीय है। उसी को लेकर सहारा सुब्रत राय का यहाँ पर पुतला फूका गया। तो दोस्तों, लगातार न्यूज़ में बने रहने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ के साथ हमारी बेल आइकन का बटन दबाएं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।